मुझाना पर जूारी डूरा सियुक्त करते हैं आज हम अहीं दुभवर दू करना भी जाना है जिन आप इस नाम में ख़रकिनी गार्से हैं मेरी मुराद गर्टर मुंतारी साहव हैं जो खेजरबाद से दानुप रहते हैं और इस्वाभी इंटरनेशनल इस्वाभी की इंटरनेशनल मलेशिया में प्रोफेशर की एस्टेटिमाद रहते हैं मेरी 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 आफिशनल मेरी एस्टेटिमाद अब आफिश्टिमाद रहते हैं और आफिश कि आफिए मगा दोरा रहते हैं सिर्णा से किताब किया है और आदमी चलायत में आपके जो टिपर्स हैं और आटिकल्स है भी शाय हो चुते हैं सोग्से एहन बात है कि अटिक्टर प्रोफेसर मोहमन दरलीज साहब और उनकी एखिया प्रोफेसर जीनन्त साहब तोनुं मगिश्यां के रिदे देदे बे दिपाय इस्लां काजी काम कर रहें तो यह सोग्से एहन बात है और डेक्टर को यह भी एग्दास के हमारे सब्सक्राइब देखन की अजीब शत्कियत डॉक्टर हमीरुदा साहाब जीज तरह सारी गुन्या में अपने कादाउं के इन भी कादाउं के लिए अपने अन्जमेंट के रुप छोड़ें उसी तरह डेक्टर मुंतादरी साहाब विक्शाम करते हैं उस्ताही काम करते हैं औरुथानी भी काम करते हैं भुकरम भाईयों और मैंनों। ये अज़ा मतुमार को दाला का राकला आखलाव शुक्र और एक्सान है। कि हम लोग पुछ ऑफार्ब करके एक भुब्रे से मताफार करने और एक भुब्रे के फ़हरा से सिफ़ार आगे में कि अपने को फ़हरा करने ये कि अज़ा तुमारे को ताला का अखलाब एक्सान रसुख रहे कि उस्तिन को इसकी सब्चाई और अफ्रिकत से रूशनास कराया, बन्कि उसके तामने हमारी पेदाईश भी, हमारी करवरीश भी और हम उसी के साए में अपने मुरीत को आगे दानी के उज़िए कर रहे हैं मसल्मान और इस्लाम का तालुख बहुत किछा, अनमिन्ट और कभी नफ़ भूने माद तालुख थैंगे इसल्म को जजर अदास करें, इसल्मी तारिमाद को जजर अदास करें, प्राय नाम के मुसल्मान रहें तो फिर मुसल्मानों की अपनी कोई ना वुपत होगी और ना होगी पूरी अहमियत होगी। असल्म एहमियत मुसल्मानों की सिर्फ और सिर्फ इसल्मी की मजासे है। उसके लिए मर्व और मिट रहें। वाहिए मुसल्मान है पूरे आलम इसल्म में और पूरी दुनिया में जो इसल्म की बुनिया पर अपनी इन्फिरारियत, अपनी शराफ को बर्फरार लटने के लिए जद्धु जजर करें। ये जद्धु जहर हमें कभी काम्याम होती भी नदर आती है। और कभी बहुत ही कमजोर लोग के साथ दिखाई लेती है। लेकिन एक जिंगारी है जो पूरी दुनिया में मसल्मानों के दिलों में दुमाओं में रची बसीवी है। और वक्तन वक्तन दुबरकर सामने आते दिखती है। मुझसे नवादाहिद अलिखाई साहब ने भाइश की कि मैं यहां इस जारे में इतनों जवालम से लाखाद करों। इस वातिन से लाखाद करों। और उनके सामने मलेशिया में तालीमी इमकानात और मुलाजिमत के बहुते पर कुछ दारे श्यार करों। मैं इस बात इस दार्वत को फॉराद किस्रिया कुल कर लिया। कि पुदिश्टा रमजान में मुझे ऐसी कैदरी में शिर्कत करने का मौपा मिला। जिसमें तमाम के तमाम शिर्का तलगाना से ताज़ों करते हैं। और यह जानकर खुशी भी हुई और कुछ रज़ो मलान भी हुआ। कि तक्रीमन दोसों गाइसों के फरीज शिर्का थे खुवातिन और मल्ग हज़रात दोनों। उन तमाम शिर्का में सिर्फ दस या बारा मुसल्मान और जवान। यह मुझे छटका सा लगा। फिर दुसरे तीसरे दिन या दुचा दिन के बार एक हज़रवार मौस के नाम के रिस्टॉरांट है। उस रिस्टॉरांट में हम कानी के लिए वहां। तो हमाने लेफ साइट पेरल एक फंदरा पीस लोग एक साथ बेट रखाना कारें। और सीडियर लोग की घिलमत कम कर पाते हैं कि इस तरह की पास्टॉर्ण में जाके खाना करते हैं। यह लोग जटहर कर रहे हैं। नेट वर्किंग कर रहे हैं। आर्ञा तालीम में मुसाबशत में हिस्सा ले रहे हैं। अपने आपको एफिशेंट प्रोड़क्टीव कॉंपिटेंट प्रूफ कर रही है जिसके नतीजे में उन्हें वाँ मुनारब करते मिल रही हैं और में अधरबाद से देराता लोग अमरिका और्टिमिडलीज और फिल अस्केरिया अधरा की तरफ रुक्तिये हैं लेकिन मलेशिया, सिंगरपूर, पुरुनाई, इस तरह के मुमारी की तरफ कमी तोज़ देखाए हैं तो मुझे लिए इसाद हुआ कि मैं अधरबाद में अ अधरे लोग तो अधरबाद करना और उनके जोज़ देखाए हैं और अज़कर आउनलाइन हर चीज अविलेबल है आजसानी से आप अपने घर में वैटकर किसी भी मुल्क के ताइम एदारों के बारे में, किसी भी मुल्क की कमपनीज में, उनादिमतों की सवलतों के बारे में आप अपने घर वैडियर मर्मान पस्किन कर सकते हैं तारीम की एहमियत और आला तारीम की एहमियत से हम में से कोई भी इंकार नहीं कर सकता है जब हम आला तारीम के बारे में सोचते हैं, गौर्फिक करते हैं तो हमको कुछ और चीजों की तरफ भी मनातरी जाना चाहिए और ऐसे एसपेक्ट जो आला तारीम से रिलेटेब हैं उस पर भी उनको गौर्फिक सर्दिंगी दरूरत होगी है मिशाल के तरफ पर तारीम का हुसूर और फिर आला तारीम का हुसूर किन मकासित के लिए आम तरफ पर ये दिखा गया है कि तारीम को मुनालिमत से जोड़िया रखा और तारीम को सर्टिफिकेट से जोड़िया रखा हम तारीम हासिल करते हैं कुछ फ़र डिग्रीज के सर्टिफिकेट हासिल करते हैं और डिग्रीज को ये सबटते हैं कि ये जरिया रहे राजमत हासिल करते हैं इसमें कोई शड़ नहीं कि डिग्रीज की अपरी एहमियत है लेकिन डिग्रीज से जिर्दा इस चीज़ की एहमियत है वो है हमारी अपरी जाती सलाहियत हम में से कुछ लोग यह समझते हैं कि कुछ बख्सूस कोस्स है अगर हम उन कोर्सेस में तालीम हासिद करें और डिग्रीद हासिद करें तो मुलाजिमत के मौाफ़ पूर जिया रहा है इसमें भी कुछ सचाई जरूर हो सकती है यकि अठिकत पूरी की पूरी इसी के अंदर समाई हुई नहीं है आप किसी भी सच्जेक्ट में तालीम हासिद करें आप के लिए मुलाजिमत के मौाफ़ पूरी तरह से महसर लेकिन इस शर्थ है वो शर्थ यह है कि आप तालीम को तालीम के जरीए से हासिद करें तालीम के मफासिद को समझते हुए तालीम हासिद करें बहुत से लोग तालीमी मकासित के सिल्सले में जो बाते कहते हैं उसमें से दो बाते बहुत बशूर है लोग समझते हैं कि तालीम के जरीए से हम उपकी तर्वियत कर पाते हैं और कुछ हमारी ट्रेनिंग होती है हम कुछ सीलों के बारे में सीखते हैं हमारे अंदर कुछ अखलाफ पेड़ा होते हैं सही है लेकिन अगें यह मकमल सच नहीं है कारीव के बारे तारीव के वखासित के स्लब्सेले में अर्मा एसलाम ने बहुत सी बाते की है लेकिन तवाव की तवाव बाते जो हशिकत के बिल्कुल खरीब नहीं है कुछ ही बाते ऐसी हैं जो हशिकत के खरीब है मलेशा एक प्रफेसर है स्यद्म अब लाकी बलताब को बश्कुरा आगी है उन्होंने तालीम के आला मखासित की वदार करते हुए ये बात वाज़ करने की कुछिती के तालीम का मखस्द ना तालीम है ना तर्वियत है बलके तालीम का मखस्द तावीव है और तालीम के माले होते हैं डिसिप्लिन क्रियेट करना और डिसिप्लिन क्रियेट करने का मत्तब होता है कि एक जस्ट एंवार्मेंट को डिवलप करना और जस्ट एंवार्मेंट को डिवलप करने का मफस्द होता है कि हर चीज से इंसाफ करना, अर्थ करना, जस्टिस करना तो डिस्प्लिन के वो यह माना बदाते हैं कि जस्टिस करना, इंसाफ करना इनसाफ क्या चीज़ है, डिसिप्लिंग क्या चीज़ है, जिस्टिस क्या चीज़ है जो तारीम के आरा मकासित में शामिल के जाते हैं उसकी कुछ मिसाले में आपदार के सामदे अगता जाता है डिसिप्लिंग मैं अगर तारेवे जिन हूँ या मैं मुझाजिम हूँ या मैं बिस्निस कराओं किसी भी शुबे जिन्दगी में जिस अमर में मैं हूँ उसमें मैं अप्तर बोट बने कराओं हूँ तो वहां मुझे अपने आप से अपने आखार से अपने पेशिये से अपने तारिमी मराइल से इसे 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 इस जिन्दगी के दौराद हम को हासिल करने होते हैं। अलाव अखबार ने तमाम मुल्माई कराम से इफ्तलाव करते हुए तालिम के मुखासित के तहट जो बाते कहीं हैं वो वाकिरतन सुनेरी दूर्टों से लिखने के खामिन है। अलाव अखबार ने की यह नहीं कहा कि तालिम का मफस्द तालिम और तरुएत जीब ट्रेडियरी है। या स्कील्स को डिवलब करना है। तालिम के तालिम का जो दुन्यानी मुखस्द है वो दूचीज़ उनकर मुश्तभी है। एक है खौफ का दिजारा करना। हर सक्सक्स के अंदर एक तरह का खौफ होता है, उस खौफ से नजात पाना, मैं इंटर्विन के लिए जा रहा हूँ, बताने इंटर्विन में ना कामिया होगा या ने कामिया होगा, एक खौफ की कैसियत तारी होती है, मैं इंटर्विन के लिए जा रहा हूँ, मेरे अजावा ना मुजम से से अचे jidic hore निक जां और किसी और कीसि बोर्ट को शलैक्क करीग़ी निए सब्रता मुझे एस्वा के एक हैं किस 느 ने ने कीमख़ाकत मेरे ही ही होंगे मुकमत होंगे और फैनली इंडर्वी बोर्ट कोजे ही मुन्दखित करेगा। यह है वो एत्माद जो तारीम के जनीए एक तारीम के अंदर या किसी श्रस के अंदर पैदा होता है। हजारों की लोगा खौफ इंसान के जिल और दमाग में चाया रता है। उन तमाँ खौफ की शक्रों से आजाद करना तारीम का मस्क्त है। यानि एक तारीम या का शफ्स सिवाए अधिया के खौफ के किसी और खौफ को खातिर में दीदा है। उसके अंदर अधिया कि खुद एत्मादी पहला होती है। एक ऐसा जजबा पहला होता है जो उसे तस्खीर काईनार के लिए आमदा करता है। जिन्दगी की जद्वजहत में काम्याभी से हर्म किनार करता है। पिल दूसरा पहलु तालीम के मफासित के तरह नदा में पाद करते हैं। वो है तालीम के जरीए खुवदे इरादी को पैदा करना। विल्पोवर को जनरेट करना। मैं तालीम हासिल करना हूँ और मैं अपने तवाम तालीमी मराहिल में बेटर से बेटर और आला से आला। अगर ग्रेट की जमान इस्तिमाल की जाए तो मैं ग्रेट हासिल करूँगा। मैं किसी भी शुवे जिनदगी में खिदम रखोंगा। तो उस शुबे जिन्दगी के अंदर एहसन तरीखे से जिसका अगरी तर्जमा होता है एक्सेलेंट तरीखे से अपनी खिद्मा अंजाम दूंगा ये वो डिटर्मिनेशन है जो तालीम वासिल करने के बाद एक इनसान के अंदर पहला होता है खौफ से नजाद और अपने जो भी दुनियावी मखासिद हैं उन मखासिद के हुसूल के लिए खुबत इराली का पैदा करना और जो तो खुबत इराली में काम्याब हो जाते हैं अपने अंदर पैदा करते हैं वो पथर तोड़कर जमीन खोड़कर अपना रिस्क खुद हासिल करते हैं खुद पैदा करते हैं उनके बड़ते कर्दम तो दुन्या की कोई टाकत नहीं रोटती क्यूंक्य उनके अंदर कोई खौफ नहीं है बल्के उनके अंदर इमान भी दो कहते हैं और इमान का मतलत है मतलत हैं कि हम आल्लओ पैस्तथ सब यकीन रगते हैं कि वो हमारी उश्ट पर है और उसका हाथ हम पर है हम किसी भी काम में किसी भी तारीवी मैदान में ख़दम रखेंगे और एक्सलेंस आसित करेंगे चुंके हमारे पीछे अधना हुआ जुका रहा है उसकी हिमाय और उसकी नुस्रत हमारे साथ है कुवत रादी का फुक्दान और उसके खौफ को चोड़कर बेश्मार खौफ का वज़ा करेंगे लाग जिजो जमाब में तारीमी मखासिद को खत्म करने के मुझराथ है आज के दोर में तारीम के मखासिद में जो चीजे शामिल की गई है आलमी सदा पर वो सुख की सुख अगर मातहर हो इन दो पहलों के तहर तो वो मुफीन साविक होती हैं जैसे अपने अंदर की स्किल्स टेक्निक्स और टूल्स को पैदा करना एक प्रोफेशनल मस्ट बी फुली एक्विप्ट इस्किल्स और टेक्निक्स सही है इसकी एहमियत है इसकी जरूरत है लेकिन ये टेक्निक्स ये स्किल्स ये टूल्स बजाए खुड़ इनसान की काम्याबी की जमाने नहीं बन सकते जब तक के उसके अंदर कुबत इख रादी ना हो! जब तक कि उसके अन्दर शोओर ना पैड़ा हो जब तक कि वो तालीम को तालीम की हथिए से हासिल ना करेiza तीन मिद्रा होगाई होते हैं तालीम के वसूल के वागया इन्दर खौक से लजाले पज़ा करेंग और फिर धानी नीट करेंगे तो तीन अकमराईल क्या हैं? हम जब तालीम के मेडान में होते हैं, किसी भी चीज को पढ़ते हैं हम इस ते सुबी पढ़ते हैं,, तालीम के मतहल के मी जड़ते हैं, हम सुभी पढ़ते हैं लेकिन हम अपने आप से सवाल करें कि हम जब तालिवे इन थे या तालिवे इन हैं हम में सिर्क कितने हैं जो पढ़ते हुए अखली और जहनी तोर पर एक एक जुम्ले को समझते हैं और जो एक सफ़ा दो सफ़े तीन सफ़े जो कुछ भी पढ़ते हैं उसके माना वो मतलब को पूरी तरह से समझते हैं अगर आप मिलास समझें पढ़ते हैं तो वो तालिव मारे दीवे इन था तालिवे तो पहला मज़ड़ा यह है ज़र तालिव महासिदे करें तो खड़म खड़म पर हम अपने अंदर उस तालिव से उड़ार पर जितने पहलों हैं उनकी समझ पहला करें अपने अंदर और वो समझ पहला करने के लिए हमको अपने अख्ल का पर पूर इस्थमार करना पड़ता है जब अपने अख्ल का इस्थमार करने हैं तो उस समझ में आता है जजबादियत क्या चीज़ होती है और एक सुल्गा वाजहन किस चीज़ का नाम है हम मुसल्मां की जो खुसुसियात हैं हम में जजबादियत बहुत बरीवी है और सुल्गे वे जहन के नौजवान बहुत कम है मैं यहां की नहीं पाकिस्तान की बिशाद हूंगा यहां की किसी की भूंगा है तो शाय की दूपास है। वुरा भी मालू हूं। मुट्कों ने इज़बाती तक्विर पर देखा रख रख एक्साल के लिए। कि कहे के मैं शराब पीता हूं इंसानों को खूल नहीं पीता हूं। लेकिन दूद्रे लोग हैं जो इंसानों को खूल पीते हैं। मैं शराब पीता हूं। नारे तक्विर पीता हूं। यह क्या चीज है यह। मैं तबिलनाट के विसाल देता हूं। क्या रेज़ए तबिलनाट के तानीम का। बहुत अच्छा रेजुए तालिंग का हाई पॉलिफाइड तालिंग याफता लोग जैल अलिता के जाके खदम सुगे थे उसका औरदान रहांते थे और आज भी हमारे मुल्क में इंत्याई हाई पॉलिफाइड तालिंग याफता लोग का हुमात का शिकार है चुंके वो मफ्लूब हो जाते हैं उस पर जब भजबी रुजानार के तहर मफ्लूब होकर अपने जहन के सही इस्तिमाद को मफ्लूब कर देते हैं हम को जो बात समझाई रही है तालीम के बैदान में वो यह है कि हम कोच चीज़ भी पढ़ें समझदारी के साथ पढ़ें अखल के बन्पूर इस्तिमार के साथ पढ़ें और उसके अंदर हम गौर और फिक्र करते रहें कि क्या आप कही जा रही है क्यों कही जा रही है किस तरह से कही जा रही है यहां पर दूसरा पहलू तालीम का हमारे साथ निया आपा था जिसमें मैं समझता हूं कि 90% सुझान कर दो वो है तालीम का रसूल जो भी आप पढ़ रहे हैं जो भी नीडिंग आप पर रहे हैं क्लास की किताब हो या इसलाम के कोई किताब हो या अखबार की कोई नियूज हो कोई भी चीज हो आप समझदारी के साथ जरूर पढ़ रहे हैं लेकिन तनकीदी मुटि रज़र से आपका उताला नहीं हो रहा है इंजन बातों के साथ रहनी बातों करना जाता हूं